हेलो गाइस, आज हम क्लास सेवन्थ का नेचुरल साइंस का जो लेवल टू का पेपर है उसकी मार्किंग स्कीम को देख रहे हैं। आपके जो आंसर की है वो इसी से जो question paper है इसी से चेक किया जाएगा। तो फर्स्ट का आंसर हो जाएगा अमीनो एसिड, सेकंड का हो जाएगा फोटोसिंथेसिस प्रकाश संश्लेषण, थर्ड का डाइजेशन पाचन, फोर्थ में हो जाएगा फॉल्स मतलब कि गलत हो जाएगा फॉल्स का, फिफ्थ में भी फॉल्स हो जाएगा, सिक्स्थ में भी फॉल्स हो जाएगा, सेवन्थ में ट्रू मतलब कि सही हो जाएगा। उसके बाद जो सेवन्थ क्वेश्चन है उसका आंसर ऑक्सीजन हो जाएगा। ये क्वेश्चन मैं पहले भी आंसर की बना चुकी हूँ बट यहाँ पे ऑफिशियली आंसर की है। नाइन्थ में due to the presence of chlorophyll, chlorophyll के कारण पत्तियां जो है ग्रीन होती है। दो तरीके का आपको स्वपोषी बताना था, स्वपोषी और हिट्रोट्रॉपिक मतलब ऑटोट्रॉपिक एंड हिट्रोट्रॉपिक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है लीव्स, या तो लीव्स आएगा या उसके अंदर रूट्स आएगा। लीव्स से प्रकाश संश्लेषण करते हैं और रूट से अब्जॉर्ब करते हैं। उसके बाद स्पीड जो डिस्टेंस किससे कवर किया जाता है, ओडोमीटर से। ट्वेल्थ क्वेश्चन में पीरियोडिक मोशन या आवृत काल आ जाएगा या ऑसिलेशन मोशन आ जाएगा। नेक्स्ट बी में अगर हम देखते हैं तो फर्स्ट में ग्रोथ एंड रिपेयर के लिए, एनर्जी के लिए। प्लांट इंसेक्टिवोरस किसे कहते हैं या कीटहारी पादप किसे कहते हैं, जो कीटों को खाते हैं या इंसेक्ट को खाते हैं। पैरासाइट जो दूसरों जीवों के ऊपर रहते हैं। Parasite are those which take up the nutrition from the host plant to divert it them. Next देखिए, नेक्स्ट फोर्थ का आंसर हो जाएगा जो कि राइजोबियम होगा। और इसके और जो सेकंड पार्ट था the plant provide food and shelter, तो प्लांट क्या करता है, उसको फूड एंड शेल्टर देता है, बदले में जो राइजोबियम है वो नाइट्रोजन देता है। फिफ्थ का आंसर अगर हम देखें, फिफ्थ का अगर फर्स्ट की बात करते हैं तो helping mix saliva and chewing, क्या काम है, फर्स्ट क्या करता है, माउथ के अंदर क्या किया जाता है, सलाइवा और च्यूइंग को, फूड को च्यूइंग चबाया जाता है। उसके बाद और टंग का क्या काम है, स्पीकिंग में हेल्प करती है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कुछ स्टेप दिए गए हैं। Boiled rice, iodine give up the presence of starch. Starch का टेस्ट कैसे करेंगे, बॉइल्ड राइस लेंगे और उस पर आयोडीन की कुछ बूंदे डालेंगे। Saliva break down the starch into simple substance, boiled the rice have starch which give blue colour. उसके बाद यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया गया था, इसको आप अच्छे से देख लीजिए। सेवन्थ में एवरेज स्पीड का फॉर्मूला पूछा गया था, टोटल डिस्टेंस कुल दूरी डिवाइडेड बाय कुल समय। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट में फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस थी जो आपको सैंपल पेपर में बहुत अच्छे से कराई गई थी, आप यहाँ से एक बार देख, देख लीजिए। बस वही है जिससे सूर्य अपना सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में भोजन बनाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, फोटोसिंथेसिस कहते हैं। उसके बाद carbohydrate made up of carbon, hydrogen and oxygen, किससे बने होते हैं carbohydrate, carbon hydrogen and oxygen से बने होते हैं। और these are use synthetic fat and protein in the plant, plant absorb soluble from the nitrogen from the soil and use to synthesis food. And कैसे जो देखो प्लांट क्या करते हैं, राइजोबियम जैसा, सॉरी फॉर that, देखो क्या किया जाता है कि जो प्लांट जैसे राइजोबियम बैक्टीरिया से क्या करता है, एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को प्लांट को देता है, प्लांट उसको अब्जॉर्ब करके कहाँ देते हैं, प्लांट उसको अब्जॉर्ब करते हैं जिससे कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बनता है। उसके बाद बी इसमें देखो क्या कहा गया, इसको रीड कर लीजिए, ये इसका आंसर हो जाएगा कि plant absorb mineral nutrient from the soil, soil से अब्जॉर्ब करते हैं। Amounts keep the declining manure fertilizer contain the, जब प्लांट क्या हो जाता है, डेड हो जाता है तो उसी से मैन्योर और फर्टिलाइजर बनता है। फर्टिलाइजर के अंदर क्या होता है, नाइट्रोजन पोटेशियम एंड फॉस्फोरस होता है। These are added to time to time enrich the soil, soil के अंदर इनरिच किए जाते हैं जिससे कि प्लांट की जो क्रॉप की है वैल्यू बढ़ जाती है।
अब स्टमक के अंदर कौन सा एसिड होता है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। आप एचसीएल भी लिख सकते हैं इसको। फ़र्स्ट काम क्या है? एसिड जो है वो किल बैक्टीरिया को किल करता है। सेकंड क्या करता है? डाइजेस्टिव जूस डाइजेशन का काम करता है। ठीक है, यहाँ पे प्रोसेसिंग बतानी थी आपको। First ingestion, digestion, absorption, assimilation and ingestion हो जाएगा यहाँ पे। उसके बाद टेंथ क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ पे एक दिया गया था, आपको बताना था ए एंड बी, ये बॉब हो जाएगा, ये थ्रेड हो जाएगा। बी में क्या हो जाएगा? टो एंड फ्रो मोशन, इधर से उधर जाने का मोशन हो जाएगा, इसका आंसर ये आ जाएगा। इलेवंथ क्वेश्चन का आंसर आप चेक कर लीजिए। ट्वेल्थ, इसके बी पार्ट का भी आंसर आप चेक कर लीजिए। सेक्शन सी में देखते हैं, फर्स्ट का आंसर मिड रिब हो जाएगा, सी सेकंड में फाइब्रस रूट आ जाएगा, थर्ड में पैरेलल आ जाएगा। इसी तरह से थर्टीन की अगर बात करते हैं, थर्टीन फर्स्ट में सी कार्बोहाइड्रेट, सेकंड में भी कार्बोहाइड्रेट एंड थर्ड में ऑल ऑफ दीज आ जाएगा। फोर्टीन का क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट में डी आ जाएगा एट्टी किलोमीटर, सेकंड में टू आवर्स और थर्ड में forty kilometre per hour. Thank you guys.